जांजगीर चापा में पुलिस ने पत्नी की हथ्या करने वाले पत्ति को गिरफतार कर लिया है पुलिस को चक्मादे कर आरोपी करीब 10 महेने से फराज चोड़ रहा था 17 जुन 2020 को सिवनी गाओ में शेवकुमार बरेठ ने जीहां चरित्र संदेह में पत्नी को जिन्दा जला दिया था पुलिस ने पत्ति को गिरफतार कर लिया था और मामले में उपचार के दोरान पेडिता की गंबीड़ता को देखते हुए कारेपालिक दंडा दिकारी महोदे के द्वारा पेडिता बसंति भाई बरेट का खतन लिया गया कतन पर से उसने बताया कि पीडिता को उसके पती शिव कुमार बरेट के द्वारा आग जला कर उसकी हत्या की गई है और इस पर कारेपलिक दंड़धिकारी के कतन के आधार पर मामले में 302 का आपरात पंजिबत किया गया और इसमें आरोपी शेयूकुमार्बरेट को गिरिफ्तार किया गया उसने अपने मेमरिंडम कथन पर से बताया कि उसकी पत्नी का गाउन के किसी अन्य व्यक्ती के साथ अवेश संबंध था जिसके चलते ही उसमें ऐसमें पत्नी को जला कर मारा इसमें आरोपिशियो कुमार बरेट को गिरिफतार किया जा चुका है